दोस्तो आज मैं आपके लिए फ्यूचर की पांच ऐसे कारे लेकर आया हूँ जो कारों की दुनिया को बदल के रख देगी जिनकी कीमत इतना ज्यादा है कि अमिर लोग भी इसे खरिदने की सपना देखते है अगर आपको भी कार चलाने की शौक है तो वीडियो को लास तक ज जीत लिया जिसकी सबसे खास बात ये है कि दरवाजा पीछे से उपर की ओर खोलती है जो इसे खुबसूरत और यूनिक बनाती है ताके लोग भी अपनी विलचेर से इसके अंदर आसानी से घुस पाए इस कार की टायर को काफी अच्छे से कौवर किये गए इस कार में छे आदमी आसानी से सफर कर सकते है नमबर दो रेनौल्ट इजएट प्रो रेनौल्ट कमपनी ने इस कार को उन लोगों को लिए बनाया है जो सरक पर चलने वाला ओफिस या फिर डिलेबरी करने वाला कार चाते थे जिसके लिए ड्राइबर की जरुरत नहीं परती क्यूंकि य उच्छे और गारी को जोर कर ट्रेन के जैसे इस्तमाल कर सकते हो नमबर तीन रेनौल्ट सैंब्योस इसे साल दो हजार अठरा में लोगों के सामने पहली बार लाया गया जिसे फ्यूचर को ध्यान में रखकर डिजाइन किया गया है जिसे आपको फ्यूचर की हर एक स्टेक टेकनलोजी मिल जाएगी ताके आपके सफर के लिए आराम दायक बनाया जा सके इसे दोनों तरीके से चलाया जा सकता है चाहो तो आप इसे अपने आप चलाओ या फिर आटोमेटिक जिसमें चार लोग आराम से बैठ सकते है इसके अंदर का इंटियर इतना लगजरिस है ज कोई इसका फैन बन जाता है ऐसा ही हुआ इन दोनों भाईयों के साथ जिन्होंने बैडमेन जैसा कार दिखने वाली सेम कार बना डाली जो हुबा हुब बैडमेन जैसा कार दिखने लगता है उन भाईयों का कहना था कि वो लोगों को दिखाना चाते थे कि मूवीज में दि दिखने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि ये कार कम स्पेस से आया यूफो जैसा दिखेगा जो की एक साइन्टिफिक कार है जिसकी उपर का पुरा हिस्सा ग्लास का बना हुआ है जो सरक पर चलते समय लोगों का ध्यान अपनी ओर खीचने लगता है दोस्तो इन में से कौन सा क आपको पसंद आया है आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर कॉमेंट कीजिएगा दोस्तो ये वीडियो मुझे बनाने के लिए बहुत मेहनत लगी है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो देखने के लिए धन्यव प्लीज सब्सक्राइब करना ना बुले